बार-बार केवाईसी कराने से मिलेगा चुटकारा, सभी काम के लिए एक ही काफी। केंदर सरकार जल्द ही यूनिफॉर्म केवाईसी के नियम लागू कर सकती है। इसके तहित बैंक, बीमा से लेकर म्यूचुल फंड और अन्य वित्तियक शेत्रों के लिए एक ही केवाईसी होगी। वित्तियस थिर्ता और विकास परिशद ने वित्तियस शेत्र में एक समान केवाईसी प्रनाली लागू करने का प्रस्ताव सरकार को दिया है। सरकार ने बनाई समिती, केंदर ने समान केवाईसी नेमो पर सिफारिशों के लिए वित्त सचिव टीवी सुमनाथन की अगुवाई में विशेशगे समिती बनाई है, जो यूनिफॉर्म केवाईसी को लेकर नेमो का धांचा त्यार करेगी। AFSDC के साथ हाल ही में हुई बैठक में वित्तमंत्री निर्मला सीतार्मन ने भी केवाईसी प्रक्रिया को आसान बनाने का सुझाव दिया था। इससे पहले भी वित्तमंत्री केवाईसी नेमो को आसान बनाने के लिए वन स्टॉप सॉल्यूशन पर जोड़ देती रही है। रहा है कि नई प्रक्रिया के तहित एक बार केवाईसी दस्तावेज पंजीकृत हो जाने के बाद CKYC पहचान पत्र जारी किया जाएगा। इसमें 14 अंकों की विशेश संख्या होगी। बचत खाता खोलने, म्यूचुल फंड में निवेश करने वबीमा पॉलिसी खरीदने के लिए निवेशक को अलग-अलग केवाईसी दस्तावेज जमा करने के बजाए केवल एक बार CKYCR से जुड़ा केवाईसी विवर्म देना होगा। क्या है मौजूदा विवस्था, अभी विभिन वित्त क्षेतरों के लिए अलग-अलग तरीके के केवाईसी करवानी पड़ती है। इसके लिए वर्ष 2016 में Central KYC Records Registry का गठन किया गया। इसके जरिये यह प्रक्रिया केंद्रीकृत और आसान बनाई गई। एक बार इसमें Registration के बाद इसी एजिंसी के जरिये अलग-अलग संस्थानों को KYC दस्तावेज जारी किये जाते हैं। क्या होता है KYC? KYC मतलब होता है Know Your Customer यानि अपने ग्राहक को जाने। इसके लिए बैंक और अने वित्तिय संस्थान अपने ग्राहकों की वास्तविक पहचान, आये के स्रोत और कारोबार से जुड़ी जानकारियों का पता लगाते हैं। KYC को कई सेवाओं के लिए अनिवारे किया गया है। इसमें ग्राहक की ओर से दी गई जानकारी को वैद दस्तावेजों द्वारा सत्यापित किया जाता है। इसकी अन्तिम तिथी 31 मार्च 2024 निर्धारित की गई है।